रेल इस वक्त हमास को खून के आंसू रूला रहा है एक तरफ सीजपायर में अपने बंधकू को हमास से छुड़वा रहा है तो वहीं दूसरी तरफ दक्षणी गाजा में हमास के टॉप कमांडर्स को चुन चुन कर मार रहा है बागी हुई 4-0-1 ब्रिगेट हमास के ग्रेंड वैली तबाह हमास को जरा भी उमीद नहीं थी की सीजपायर की ढील के दौरान इसरैली सेना आखरी वक्त तक इतने भीशन और खोंखार हमले करेंगी उतरी गाजा दक्षन गाजा और वेस्ट बैंक में हमास पर सीजपायर डील के दौरान भी इसरैली सेना भीशन हमला कर रही है लगभग पचास दीन के भीशन जंग में अब इसरैली सेना की 401 ब्रिगेड ने दक्षनी गाजा में ऐसा हमला किया है कि हमास और इसरैल के बीच तै हुई सीजपायर डील के खोद इसरैली सेना ने धज्जिया उड़ा दी इसरैली सेना का दावा है कि उसने हमास के ग्रेंड वैली को पूरी तरह से तबाह और बरबाद कर दिया है दावा किया जा रहा है कि हमास के ग्रेंड वैली में मौझूद हमास के कमांडर, लड़ाकी, रॉकेट डीपो और हत्यारुस से भरा अस्पताल इस्रेली सेना ने तबाह और बरबाद कर दिया है इसरेल डिफेंस फोस यानि आईडी एफ ने युद विराम से पहले गाजा पत्टी में जबरतस्त काम्यावी हासल की है आईडी एफ के दावे के मताबिक तक्षणी गाजा के जबालिया इलाके में हमास की ग्रेंड वैली को ढूर निकाला गया है हमास की ग्रेंड वैली में लंबे समय से इसरेल पर रॉकेट दागे जा रहे थी यहां रॉकेट डिपो में रखे सैक्रो रॉकेट को इसरेली सेना ने हवाई और जमीनी हमले में तबाह कर दिया है हैरानी की बाद तो यह है कि बच्चों के ऑपरेशन रूम में मौझूद बिस तरों में हत्यार शपा कर रखे गए थे हत्यारों के जखीरे और भूमिगत बुनियादी ठाचे का खुलासा इसरेली सेना ने किया है इसरेली सेना के मताबिक ग्रेंड वैली हमास का वो इलाका है जहां से लडाई के दौरान हमास के लडाके इसरेली सेना पर जबरदस्त हमले कर रहे थे इस्राइल की 401 ब्रिगेड डे खुफिया जानकारी के आधार पर हमास की ग्रैंड वाईली को पूरी तरह से तवा और बरबाद कर दिया है दावा किया जा रहा है कि हमास के 150 से जादा लड़ा के और सिनियर कमांडर इस्राइल के इस हमले में मारे गए हैं करेंस त्वा सुण ओम, स्लेस बड्रबाद कु ए để ही ताहली एंच प्राए प्राइबसार दोबीटist में क्या अधर जू ग्लाद क ए ए ए हृषब לאृम तरस फई बड़ा को प्रिख इसों प्रता है सीज़ फायर दिखावा है, मिशन हमास का सफाया है सीज़ फायर डील के दोरान भी हमास के उपर इसरेली सेना पुरी ताकत के साथ हमले कर रही है इस्रेली हमलों से हमास चेफ इसमाईल हानिया और खान यूनिस के टॉप कमांडर और नेता अहिया सिनवार बुरी तरह से गौखला गए हैं उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि इस्रेली सेना से कैसे निप्टे इदर दूसरे तरफ इस्रेली सेना ताब और तोड हमले कर रही है हमास के ग्रैंड वैली में इस्रेली सेना की 401 ब्रिगेड ने दावे के साथ सबूत पेश करते हुए साबित किया है कि ग्रैंड वैली में हमास के घातक हतियार और सेन ने उपकरण मिले हैं लंबी दूरी के रॉकेट, लॉंच शाफ्ट और हमास के उप्रेशन शाफ्ट को इस्रेली सेना ने धून निकाला है पर यहां हमास का उप्रेशन बेस भी मिला है जिसमें गोला बारूद, हथियार और दूसरी चीजे शामिल है ग्रैंड वैली बनी खोनी वैली, मारे गए एक सो पचास लड़ा के इधर लगवर पचास दिन के खोनी जंग में 43 हजार से जादा इमारते गाजा पट्टी में तबा हो चुकी है जबकि 2,25 हजार से जादा इमारते अब रहने लाइक नहीं बची है 10,000 से जादा हमास के लड़ा के मारे जा चुके है इधर इसराइल की IDF ने दावा किया है कि महज 10 घंटे की लड़ाई के बाद हमास का प्रमुक गड़ पर गबजा कर लिया गया है इसराइली सेना का कहना है कि 10 घंटे की भीशर्ण जंग में हमास के दरजनों लड़ा के मारे गए है IDF की मुखे पैदल सेना इकाईयों में से एक नाहल बिगेट के सैनिकों ने उतरी गाजा के पश्रम में जबालिया पर भीशर्ण हमला किया है जबालिया में आउटपोस्ट सेवेंटीट पर IDF ने हमास लड़ाकों को मार कर गबजा कर लिया है IDF ने खुलासा किया है कि हमास के लड़ाके जमीन के उपर और भुमिगत मार्ग से हमले कर रहे है ISA और IDF की खुफिया जानकारी के आधार पर एक IDF फाइटर जेट ने सेंट्रल कैम्प ब्रिगेड में हमास की एंटी टैंक मिसाइल उनिट के प्रमुक इब्राहिन अबुमक्सीब को मार डाला है IDF के मताबिक अबुमक्सीब ने मारे जाने से पहले इसरेली नागरी को और IDF सेनी को पर कई एंटी टैंक मिसाइल से हमला करने जा रहा था इससे पहले हमास के एंटी टैंक मिसाइल के कमांडर मुहम्मद असर को IDF ने मार डाला था हमास के कमांडरों की सिरियल किलर बनी आई डी एफ लेकिन इसके बावजूद कब्रिस्तान बन चुके उत्री गासा में हमास के लड़ा के लगातार इस्रेली सेना और टैंकों पर भीशड़ हमले कर रहे हैं हैरानी की बात तो ये है कि हमास के अलग कसम ब्रिगेड अमेरिकी और रूसी हत्यारों से इस्रेली सेना पर हमला कर रही है हमास के पास जो खातक राइफले हैं उन्हें देख कर ही लग जाता है कि ये या तो अमेरिकी हैं या फिर रूसी इसे वीडियो में दिखाया गया है कि हमास के लड़ा के अचानक तबाह इमारतों से बाहर निकल कर आर बीजी फायर कर रहे हैं या फिर टैंकों पर सीधे रॉकेटों से हमले कर रहे हैं जबके जमीन पर इसरेली सेना का एक भी पैदल सैनिक नहीं दिख रहा है इसरेली सेना पूरी तरह से या तो टैंक के अंदर है या फिर किसी वक्तरबंद वाहन के अंदर से हमास के लड़ाकों से जंग कर रही है हमास के इस खुफिया युद्ध ने इजरेली सेना के पसीने छुडा दिये हैं खुद इजरेल के रक्षा मंत्री तक मानने को मजबूर है कि उन्हें बेहद करूर और शातिर लड़ाकों से जंग करनी पड़ रही है हुआ कर अर्भबबबबबब बेला।क से जन्हे अंग करिए में अर्भबबबबबबबबबबबबबबाबबबब भि कमाने कर यो लod उन्हें इसी एक रिक उन्हें करूरे। वामास की ग्रैंड वैली तबाह लेकिन जिस तरह से इसरेली सेना ने सिल्सवाय से चीक पहले तक हमास प्रोकूर और बेरहम हमले किये है उसने हमास की रीड तोड़कर रखती है दक्षड गाजा के जवालिया में मौझूद हमास की ग्रैंड वैली तबाह होने के बाद से हमास के हॉस्टले पस्त पुछ चुके हैं इसरेल की सेना गासा पट्टी में पहले सुरंगो के जाल को लगतार खत्म करने की खोशच में लगी है